हेलो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे। आज मेरे किचन में बनने जा रही है गर्मियों के लिए बहुत ही फेमस एक रेसिपी जिसका नाम है श्रीखंड। तो फिर चलिए श्रीखंड किस तरह से बनाते हैं मैं आप लोग को दिखाती हूँ। सबसे पहले हमें एक बाउल लेनी है, फिर हम एक स्ट्रेनर लेंगे। इसमें एक मलमल की कपड़ा हो या सूती कपड़े, आप इसे इसमें डाल देंगे। अब इस कपड़े के ऊपर हमें ये 600 ग्राम दही को डालना है। फिर इसे अच्छी तरह से हम बांध लेंगे। इस तरह से हम इसे गांठ मार देंगे। फिर हम इसे इस तरह से रख के 3 घंटे के लिए हमें इसे फ्रीज में स्टोर करनी है ताकि इसके सारे पानी जैसे ड्रेन हो जाए। अब इसे हमें देखना है इसका सारा पानी निकला कि नहीं। सारा पानी निकल चुका है। अब ये ड्राई हो गए हैं दही। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे इस तरह से। इस तरह से ड्राई हो चुके हैं। अब हम इसे एक बाउल में डाल देंगे। फिर इसे अच्छी तरह से हमें फेंटना है। इसे 10 मिनट तक अच्छी तरह से आप फेंट लेंगे, जिस तरह ये क्रीमी हो जाएगा। इसी के बीच में हम इसमें डालेंगे केसर। इसे भी अच्छी तरह से आप ऐसे मिक्स कर लेंगे। करीब 5 मिनट हो गए हैं, ये थोड़ा क्रीमी हो गए हैं। इसमें अब हम डालेंगे चीनी। आपको जितना मीठा पसंद इसी हिसाब से आप पीसी हुई चीनी को डालेंगे। अब इसे भी हमें अच्छी तरह से मिला लेना है।
करीब इसे 15 मिनट फेंटना है। फिर हम इसमें डालेंगे इलायची के पाउडर, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी डालना है। फिर से हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब हम इसे सर्व करेंगे। देखिए कितनी अच्छी तरह से ये फिटाया है। आप इसे एक बार रमज़ान में भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे फिर हम एक प्याली में डालकर फ्रीज में भी हम रख के ठंडा यूज़ कर सकते हैं। चलिए आप इसे सर्व करेंगे। इसे करीब 10 मिनट फ्रीज में रख देंगे। अब हम इसे ड्राई फ्रूट से थोड़ा गार्निश करेंगे। थोड़ा केसर भी डाल देंगे। 2 गुलाब की पत्तियां इसे भी डाल देंगे। आज की रेसिपी आप लोग को कैसी लगी आप लोग कमेंट में बताएं। और आज मैं वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। और हमेशा की तरह खुश रहिए और मस्त रहिए।